नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। संगीत के क्षेत्र में देश के जाने माने मंगेशकर परिवार की चार बहनों में लता मंगेशकर, आशा भोसले, मीना के बाद ऊषा मंगेशकर ने Marathi फिल्मों में गायकी के क्षेत्र में Hindi फिल्मों में भी अपनी धाक जमाई है। Pandit Deenanath Mangeshkar के पुत्र Hridaynath Mangeshkar की बड़ी बहन usha mangeshkar का आज है जन्मदिन और आज वे 85 साल के हो गए हैं। तो आज हम लोग usha mangeshkar जी के बारे में बात करने वाले हैं। usha mangeshkar जी बॉलीवुड की सुप्रसिद्ध गायिका है और इनका जन्म 15 दिसंबर 1935 को महाराष्ट्र में हुआ था। उन्होंने संगीत के क्षेत्र वाले परिवार से होने के कारण कम ही उम्र में ही शास्त्रीय संगीत का गायन शुरू कर दिया था। Bengali, Kannada, Marathi, Nepali, Bhojpuri, Gujarati समेत कई भाषाओं में गीत गा चुकी है और उसको असली पहचान 1975 में आई फिल्म जय संतोषी माँ से मिली और इस फिल्म के सारे गाने हिट रहे और मेरे ख्याल से आप लोगों ने गीत सुने ही होंगे। और इस फिल्म के बाद फिर क्या था, usha mangeshkar जी को पीछे मुड़ के देखना नहीं पड़ा। और बात करें इनके हिट गीतों की तो दोस्तों, आरती उतारू रे, अपलम चपलम, सुल्ताना सुल्ताना, गोरो की ना कालो की, काहे तरसाए जाए रा, मुंगड़ा मुंगड़ा मैं गुड़ की डली, पकड़ो पकड़ो रंग जमाई के जाएंगे, ओ चली कैसी हवा चली और ऐसे बहुत सारे गीत हैं दोस्तों जिनको usha mangeshkar जी ने अपनी आवाज़ दी और आज भी बहुत ही ज़्यादा सुना जाता है। उन्हें कई पुरस्कारों से नवाजा जा चुका है और जय संतोषी माँ के गीत आज भी हिट है। 45 साल पहले यानी 1975 में आई फिल्म जय संतोषी माँ के गीत आज भी हिट है। गीतकार प्रदीप के लिखे गीतों को usha mangeshkar जी ने ही स्वरबद्ध किया था और इन गीतों के कारण यह फिल्म सुपरहिट हुई थी और इसने शोले के बराबर की कमाई की थी। और दोस्तों, चित्रकला की बेहद शौकीन usha mangeshkar जी अपनी बड़ी बहन लता मंगेशकर के साथ ही रहकर उनकी देखभाल करती है और उनका कहना है कि जब हम चारों बहनें मिलते हैं तो गीतों को छोड़कर और सारी बातें करते हैं और वह कहती है कि आज भी हम लोग संगीत की रियाज करते हैं। वह इस बात को लेकर निराश रहती है कि अब अच्छे गीतकार नहीं मिलते जिनको गीतों पर गाने का मन हो। जी हाँ दोस्तों, और देखते ही देखते आज usha mangeshkar जी 85 साल की हो गई है। तो हम लोगों की तरफ से usha mangeshkar जी को जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई और आप जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हम लोगों की यही दुआ है। तो और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।